Hello hello my lovely viewers, welcome back to my channel, welcome to another new blog. आप सभी को मेरा चैनल पे स्वागत है। आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज का दिन था अष्टमी, आप सभी को हैप्पी अष्टमी। और अभी हम सब हो गए थे रेडी मंदिर जाने के लिए। और यहाँ पर देखिए मेरे नानी रेडी हो गए थे और मैं ना ये वाला साड़ी पहनी थी। तो मैं और मम्मी जो है दोनों एक ही कलर का साड़ी पहनी थी। और मैं ना ज़्यादा सज धज के नहीं जा रही हूँ, थोड़ा सा ही बस ऐसे ही। तो रात में जो है मैं सज धज के जाऊंगी क्योंकि अभी जो है बहुत धूप है बाहर। तो आप लोग देख ही सकते हो, आँख जो है खोल ही नहीं पा रही हूँ, इतना ज़्यादा धूप है। और पीछे देखिए पापा, सोनू, मम्मी, नानी सब आ रहे हैं। तो चलिए अभी हम लोग जा रहे हैं मंदिर में पूजा देने के लिए। और अभी पूजा देने के बाद हम लोग आ गए थे घर पे। और यहाँ पर जो है मैं अभी शरबत बना रही थी मैं हम सब के लिए। और यहाँ पर देखिए अष्टमी का खाना जो है बनके हो गया था रेडी। तो आज जो है आ, पूड़ी बना है और उसके साथ दाल बनाया था। और यहाँ पर जो है ये एक सब्जी था और बुंदिया था और उसके साथ रसगुल्ला और कर्ड था। तो आज जो है एकदम भेज थाली हमारा, तो ये है हमारा आज का थाली। तो चलिए आप लोग भी आ जाइए हम लोग के साथ खाना खाने के लिए। तो हम सब जो है खाना खाने बैठ गए थे। तो अभी इवनिंग का टाइम है गाइस। तो हम लोग जा रहे थे पेंडल हॉपिंग करने। तो यहाँ पर जो है मैं देखिए ये वाला ड्रेस पहनी थी। मैं आप लोगों के साथ शेयर किया था कि साड़ी पहनूंगी, बट इतना ज़्यादा बारिश हो रहा है कि साड़ी पहनने का मन ही नहीं किया, तो इसलिए ये वाला ड्रेस पहनी थी। और पतिदेव भी हो गया है रेडी। तो मैं मेरे हस्बैंड और नानी जा रहे थे, मम्मी पापा और सोनू नहीं जाएगा क्योंकि बारिश हो रहा है मैं बोल रही थी। और अभी हम लोग आ गए हैं नीचे, तो बाइक से ही जा रहे हैं। तो चलिए जाने के बाद जो है आप लोगों को दिखाती हूँ।
Hey guys very very good morning. तो आज जो है विजया का विजया दशमी का दिन है और अष्टमी के दिन के बाद जो है और नवमी के दिन मैंने कुछ ब्लॉग नहीं शूट किया था और अष्टमी के दिन जो है आते आते फिर से बारिश स्टार्ट हो गए। तो अष्टमी दिन के जो है बारिश ही हो रहा था, थोड़ा सा बारिश रुके थे, हम लोग गए थे पेंडल हॉपिंग करने और कल जो है मैंने अभी मतलब कहीं भी नहीं गए थे, तो थोड़ा सा ऐसे ही रेस्ट कर रहे थे, तबीयत जो है थोड़ा सा ख़राब लग रहा था और इसलिए जो है ब्लॉग भी मैंने कोई शूट नहीं किया था। आज ना दशमी का दिन है तो आप सभी का जो है हैप्पी विजया दशमी। और यहाँ पर बेटों को थोड़ा सा पढ़ने के लिए बैठाए थे क्योंकि विजया के दिन जो होते हैं ना तो आ, मतलब ऐसे ही बोलते हैं कि आ, सबको मतलब पढ़ना चाहिए, ऐसे ही शुभ होता है, तो इसके लिए मैं इसको थोड़ा सा बिठाई थी। और अभी इसको पढ़ाने के बाद जो है मैं आप लोगों को दिखाऊंगी घर के बाकी लोग क्या क्या कर रहे हैं, मम्मी पापा नानी आ, और हस्बैंड अभी गया है मार्केट। तो चलिए, तो यहाँ पर देखिए पुदित्य मार्केट से आ गया था और ये मटन लेके आया था। तो आज जो है दसवीं के दिन मटन बनेगा और यहाँ पर पापा ना मटन ही कट कर रहा था और अभी मैं आ गई थी किचन पे। तो देखिए मटन जो है कट कर लिया था और ये मैरिनेट भी कर लिया था। तो थोड़ा यहाँ पर जो है मैंने सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर और थोड़ा सा जो है सरसों का ऑयल देके मैरिनेट करके रखा था। और यहाँ पर बाकी का मसाला जो है वो भी रेडी कर दिया था मम्मी और नानी दोनों ने मिलके। तो चलिए अभी मटन बना लेते हैं। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो है कढ़ाई पे मैंने ऑयल डाल दिया है और उसके बाद जो है सूखा मिर्चा, खड़ा जीरा, सॉरी खड़ा जीरा नहीं था, खड़ा गरम मसाला था, तेज़पत्ता था और उसके साथ मैंने ऑनियन ऐड कर दिया है। और ऑनियन जो ब्राउन कलर हो जाएगा यहाँ पर मैं ऐड कर दूँगी टमाटो। और टमाटो को ऐड करने के बाद थोड़ा सा मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया था। तो सॉल्ट देने के बाद जो है टमाटो हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया था। और इसके बाद यहाँ पर एक एक करके मैं बेसिक मसाला ऐड कर दूँगी और अदरक लहसुन का पेस्ट। और यहाँ पर देखिए मसाला जो है अच्छे से भूंज लिया था और उसके बाद ना यहाँ पर मैं मटन ऐड कर दूँगी और इसको जो है धीमे आंच में ही चलाते जाना है इस तरह से। तो मैं आज जो है ये मटन कुकर पे बनाने वाली हूँ। तो वैसे ही गैस कढ़ाई पे करेंगे तो टाइम जो है ज़्यादा लगेगा और बॉयल्ड होने में बहुत ही वक्त लगते हैं, इसीलिए जो है मैं कुकर पे ट्रांसफ़र कर दूँगी। और इस साइड देखिए इतना बड़ा हांडी बिठा दिया है, खाना राइस बन रहा है। तो राइस जब तक हो रहा है मटन भी हो जाएगा बन के रेडी। तो यहाँ पर देखिए मटन को जो है अच्छे से पका लिया था और उसके बाद यहाँ पर मैं पानी ऐड कर दिया है और कुकर पे फिर जो है मैंने बिठा दिया है। तो टेन मिनट तक ऐसे ही सीटी लगा देंगे तो मटन जो है हमारा बनके हो जाएगा रेडी। और अभी देखिए खाना भी बनके हो गया था रेडी। तो आज का खाने में क्या क्या है चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। आज का खाने में है राइस और उसके साथ है सलाद और यहाँ पर ना आलू चोखा बनाए थे और यहाँ पर मटन है और चटनी उसके साथ, तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ब्लॉग जो है हम यहीं पर एंड करते हैं। I hope कि आप लोगों को पसंद आया है। Bye bye everyone, take care.